आज आपको हम माँ दुर्गा के शक्ति मंत्र का सिद्ध विधान देने जा रहे हैं। इस मंत्र को आप जागृत करने के बाद या सिद्ध करने के बाद आप माँ दुर्गा से ध्यान के माध्यम से जुड़ सकते हैं, अपने प्रश्नों के उत्तर जान सकते हैं, उनसे ध्यान के माध्यम से वार्ता कर सकते हैं और आप अपने लिए जो भी आपकी समस्याएं हैं उसके लिए उपाय जान सकते हैं। आप माँ से आध्यात्मिक प्रश्नों के उत्तर जान सकते हैं, अपने भौतिक समस्याओं का निराकरण ले सकते हैं। तो इस मंत्र में अद्भुत शक्ति है, लेकिन आपको जुड़ना आना चाहिए। आप जुड़ तभी सकते हैं जब कोई मार्गदर्शक या गुरु आपको सिखाए। लेकिन इस मंत्र को सिद्ध करने के बाद भी आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। जैसे आपके धन के मार्ग ना बन रहे हों तो धन के मार्ग बनने लगते हैं और माँ दुर्गा की अद्भुत और असीम कृपा मिलती है, क्योंकि माँ का यह सौम्य मंत्र है। इस मंत्र को करने के बाद आपके अंदर शक्तियाँ भी जागृत हो जाती हैं बहुत सी, और आपका ओरा भी प्रचंड होने लगता है। और सर्वप्रथम बात, इस मंत्र को सिद्ध करने के बाद या जागृत करने के बाद मंत्र 1.25 लाख में जागृत हो जाता है। लेकिन अगर अधिक से अधिक आप इसका जप करें तो अति उत्तम है, क्योंकि जितनी जप ऊर्जा आपके पास रहेगी उतना ही आप इससे कार्य ले सकते हैं, क्योंकि कार्य आपकी जप ऊर्जा ही करती है। और इसको आप सिद्ध करके माँ से जुड़ने का अगर विधान ले ले तो अति उत्तम है, क्योंकि आप फिर एक तांत्रिक ही हो जाएंगे। क्योंकि जब आपके पास वो कला हो जाए जिससे आप शक्तियों से बात वार्ता कर सकें तो फिर आपकी सारी समस्याओं का निराकरण स्वतः ही होने लगता है। तो ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः। कई साधक चाहते थे माँ के इस मंत्र का सिद्ध विधान प्राप्त करने के लिए, तो आज आपके लिए माँ का सरल और उत्तम तरीके से, सात्विक तरीके से, जो पूर्ण रूपेण सात्विक है, ऐसा विधान आपको हम देने जा रहे हैं, जिसको आप करने के बाद आपके जीवन में निश्चित ही लाभ होगा और माँ की कृपा मिलेगी। और सर्वप्रथम इसके वरीयता ये है कि आप इस मंत्र को अगर जागृत कर लेते हैं, सिद्ध कर लेते हैं, तो आप माँ से कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि यह शक्ति मंत्र है। मंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक शक्ति मंत्र, एक कार्य सिद्धि मंत्र। लेकिन इस मंत्र की विशेषता यह है, यह शक्ति मंत्र के रूप में भी कार्य करता है और कार्य सिद्धि मंत्र के रूप में भी कार्य करता है, यह दोनों तरीके से कार्य करता है। आप इससे शक्ति का कार्य भी ले सकते हैं और कार्य सिद्धि का भी कार्य ले सकते हैं। आप इसके माध्यम से भूत प्रेत आदि हटा सकते हैं। किसी को भूत प्रेत आदि से पीड़ा है तो उसको दूर कर सकते हैं। कोई टोना टोटका हो गया है उसको दूर कर सकते हैं। इसमें बहुत सी क्षमताएं हैं, लेकिन आपको आना चाहिए कि आपको कैसे दूर करना है। तो ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः, इस मंत्र को आप कैसे सिद्ध करेंगे, आज इसी विषय पर आज चर्चा करते हैं। आपको सिद्ध विधान देते हैं। पहले सामग्री नोट कर लीजिए, आपको लेना क्या क्या है। सर्वप्रथम आपको एक आसन लेना है। आसन कुसा या कंबल का होना चाहिए। एक संस्कारित रुद्राक्ष माला होनी चाहिए आपकी पंचमुखी, जिस पे आपको जाप करना है। और आपको एक बजोट होना चाहिए, एक लाल वस्त्र होना चाहिए बजोट के ऊपर बिछाने के लिए। आसन के ऊपर भी लाल वस्त्र आपको बिछाने हैं और स्वयं भी लाल वस्त्र या एक लाल अंगोछा ले सकते हैं धारण करने के लिए, या लाल वस्त्र भी अगर ले लें कोई दिक्कत नहीं है।
और आपको भोग में माँ को क्या चढ़ाना है ये पहले नोट कर लीजिए। भोग में सर्वप्रथम नारियल चाहिए माँ को, 3 नारियल चुनरी। और आपको भोग में खोए से बनी हुई मिठाई देनी है माँ को। देसी घी का दीपक होना चाहिए। एक नींबू बलि देनी है माँ को आपको। और अगरबत्ती, धूप, कपूर, जो नॉर्मल पूजा में लगता है वो सारी सामग्री आपके पास रहनी चाहिए। तो आप किसी भी बुधवार या शुक्रवार या शनिवार से इस साधना को आरंभ कर सकते हैं। आपको शाम 6 के बाद किसी भी समय साधना को कर सकते हैं। और आपको अगर 21 दिन की साधना करते हैं तो अति उत्तम है, क्योंकि जितनी ऊर्जा उससे बनेगी उतना ही आपके लिए लाभप्रद रहेगा। 21 दिन की साधना करते हैं तो आप 2.5 लाख मंत्र का जाप कीजिए, 2,51,000 का। अगर 11 दिन करते हैं 1.25 लाख मंत्र का जाप कर सकते हैं। तो आप जैसी इच्छा वैसा कीजिए। तो आपको अगर 11 दिन का करना है तो 11 दिन का संकल्प लीजिए। अगर प्रार्थना के माध्यम से करना चाहें तो प्रार्थना के माध्यम से भी कर सकते हैं। प्रार्थना के माध्यम से करेंगे अति उत्तम है, क्योंकि आपसे गलती हो जाती है, छूट जाता है बीच में, तो कोई दिक्कत नहीं है। संकल्प से अगर करते हैं तो फिर आप प्रतिबंधित हो जाते हैं। तो आप जैसी भी इच्छा हो ऐसा कीजिए। और आपको जब जिस दिन आपका स्टार्ट होगा, माँ को सारी भोग सामग्री जो भी जैसा भी आप पूजा के समय करते हैं सब कुछ अपने हिसाब से, भाव के हिसाब से कीजिए। सब कुछ माँ को चढ़ाइए। उसके बाद माँ से प्रार्थना कीजिए कि हम आपके इस मंत्र को आज से जागृत करने जा रहे हैं, कृपा करें हमारे ऊपर। उसके बाद आपको 11,000 प्रतिदिन जाप करना है इस मंत्र का। और पूर्ण ब्रह्मचर्य में रहना है, लहसुन प्याज का त्याग कर देना है अगर हो सके तो। और ब्रह्मचर्य लेकिन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ब्रह्मचर्य में नहीं रहेंगे तो मंत्र की ऊर्जा सिद्ध नहीं हो पाएगी। और आपको 11 दिन तक लगातार किसी से भी किसी की आलोचना नहीं करनी है, गंदी वार्ता नहीं करनी है, किसी की ऊपर जो है अनावश्यक टिप्पणी नहीं करनी है। बस माँ के ही मंत्र का भजन मनन आपको करते रहना है। और आपको प्रतिदिन 11,000 जाप करना है। अगर 1.25 लाख करते हैं 11 दिन में कर लीजिए, नहीं तो 21 दिन का कर लीजिए। जिस दिन आपका आखिरी दिन कंप्लीट होगा उस दिन इसी मंत्र का ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः मंत्र का रुद्राक्ष की माला से 11 माला आपको हवन करनी है, देसी घी और गूगल मिला के। अगर गूगल न मिले तो देसी घी से भी कर लीजिए, नहीं तो आप साकिल्या से कर सकते हैं। 11 माला हवन कीजिए, इससे आपका मंत्र चैतन्य हो जाएगा, जागृत हो जाएगा। उसके बाद आखिरी दिन आपको जब हवन करने के पश्चात एक नारियल एक नींबू माँ को भेंट स्वरूप समर्पित करना है। बलि स्वरूप में नींबू खड़ा काटना है, नारियल फोड़ देना है मंत्र पढ़ते हुए ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः। आपका यह मंत्र जागृत और चैतन्य हो जाएगा। उसके बाद आप इससे कार्य ले सकते हैं। किसी को प्रेत बाधा हो रही है, किसी को हाथ पैर या शरीर में दिक्कत है प्रेत बाधा से, तो आप जल हाथ एक कटोरी में जल लेंगे या गिलास में जल लेंगे और 7 बार या 11 बार मंत्र पढ़ के आप मंत्रित करेंगे। उसके बाद माँ से प्रार्थना करेंगे मन ही मन, जो भी समस्या है तो समस्या के लिए आराम हो जाएगा। और बहुत से ऐसे कार्य हैं जो आप इससे कर सकते हैं। आपको कोई मनोकामना पूर्ति उपाय है तो उसको संकल्प के माध्यम से साधनाएं कर सकते हैं, जिससे वो आपकी मनोकामना भी पूर्ति हो जाती है। तो अगर आपकी अच्छी अध्यात्म पे अच्छी पकड़ है या आपका ओरा ठीक ठाक है तो आप माँ से ध्यान के माध्यम से कनेक्ट हो सकते हैं, आप माँ से भाववार्ता कर सकते हैं। तो इससे बहुत से कार्य आप कर सकते हैं। किसी के ऊपर कवच लगा सकते हैं, घर पीड़ित कर सकते हैं, बहुत से कार्य हैं इससे जो आप कर सकते हैं। तो अगर आप ये सब सीखना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो सिद्ध कीजिए इस मंत्र को और अपने जीवन में बदलाव लाइए, अपने जीवन बदलिए। ये सरल और सर्वोत्तम विधान है जिससे मंत्र सिद्ध हो जाएगा और आपका कार्य भी करेगा और आपके जीवन में निश्चित ही माँ की कृपा प्राप्त होगी और बदलाव भी आएगा। तो अगर यह जानकारी आप सबको अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर किसी भी आप भौतिक या आध्यात्मिक विषय पर चर्चा करना चाहते हैं, वार्ता करना चाहते हैं, ज़रूर आप कॉल करिए हमें, जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है। अगर आपका कोई पारलौकिक समस्या है जिसको आपको निराकरण ना मिल रहा हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, पारलौकिक परीक्षण करा सकते हैं शक्तियों के माध्यम से। और आप कोई भी साधना सिद्धि संबंधी मार्गदर्शन चाहते हैं तो आप हमारे आश्रम पे आके भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। किसी भी प्रकार की आपको भूत प्रेत आदि से रक्षा के लिए कवच चाहिए, यंत्र चाहिए, माला चाहिए तो आप हमारे यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तब तक के लिए सभी माँ के भक्तों को, सभी साधक साधिकाओं को जय श्री माता रानी, जय माँ योग माया।